हरे कृष्णा दोस्तों तो चलिए आज एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करते हैं जो कि हमारे पौधों की ग्रोथ के लिए बहुत ही आवश्यक है। हर एक गार्डनर को जो है इसके बारे में पता होना चाहिए और वो है कि हमें अपने पौधों की पत्तियों को क्यों साफ़ रखना चाहिए। क्या आप जानते हैं कि गंदे पत्ते आपके पौधों की वृद्धि में और उसकी ओवरऑल हेल्थ में जो वो बाधा डालते हैं? तो आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे। तो आइए जानते हैं कि हमें पौधों की पत्तियों को जो वो हमेशा नीट एंड क्लीन क्यों रखना चाहिए। मेरे इस एरिया में मैं अपने पौधों को अच्छे से जो वो साफ़ नहीं कर पाती हूँ क्योंकि हमारी यहाँ पे गाड़ी खड़ी होती है तो हमेशा जो वो पौधों को अच्छे से क्लीन नहीं कर पाती हूँ। तो मुझे हमेशा अपने प्लांट्स जो वो उठा के अंदर लेके जाने पड़ते हैं ताकि मैं इनको अच्छे से साफ़ कर सकूँ। मैं महीने में कम से कम दो बार ऐसा करती हूँ जिससे कि पत्तियाँ जो वो साफ़ सुथरी रहें, क्योंकि ये जो एरिया है बिल्कुल गली के साथ लगता है और यहाँ पे धूल मिट्टी जो वो अक्सर पत्तों के ऊपर पड़ी रहती है। कई बार हम क्या करते हैं कि पौधों की पत्तियों के ऊपर जो धूल मिट्टी कीट आदि लगे होते हैं उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए क्योंकि पौधों की जो पत्तियाँ हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल जो वो निभाती हैं पौधे की ग्रोथ के लिए। इनसे क्या होता है कि प्रकाश संश्लेषण में कमी आती है और पौधों की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ जो वो बहुत सारे हेल्थ इशू जो है वो पौधों को स्टार्ट हो जाते हैं। पौधों की पत्तियाँ पीली हो जाती हैं, पत्तियाँ नीचे गिरना शुरू हो जाती हैं क्योंकि प्रॉपर जो वो पौधे सांस नहीं ले पाते हैं, प्रॉपर उनको रोशनी नहीं मिल पाती है, धूल मिट्टी लगी होती है, एक तो दिखने में भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो चलिए आज इसी के ऊपर बात करते हैं कि हमें पौधों की पत्तियों को हमेशा नीट और क्लीन क्यों करना चाहिए, इससे हमें क्या-क्या लाभ हो सकते हैं, पौधे की ग्रोथ में इससे क्या-क्या लाभ होते हैं। तो सबसे पहले तो हमें पौधों की पत्तियों को इसलिए नीट एंड क्लीन करना चाहिए क्योंकि साफ पत्ते जो वो ज़्यादा रोशनी ऑब्जर्व करते हैं, जिससे क्या होता है कि पौधों की ये वृद्धि के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो साफ पत्ते हैं वो ज़्यादा रोशनी ऑब्जर्व करेंगे, इससे क्या होगा, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया जो वो बहुत ही अच्छे ढंग से होगी। अगर प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया अच्छे ढंग से होगी तो पौधा भी स्वस्थ होगा। देखिए अब इतनी मिट्टी है तो कैसे ये सांस ले पाएंगे, मेरे पौधों में कितनी मिट्टी लगी हुई है, क्योंकि ये बाहर के एरिए में है, यहाँ पे गली पास पड़ती है तो गाड़ियाँ वाड़ियाँ जाती हैं तो धूल मिट्टी जो वो मेरे पौधों के ऊपर गिरती रहती है। तो मैं हर 10-15 दिन के बाद ये प्रोसेस ज़रूर करती हूँ कि मैं अपने पौधों की पत्तियों को जो वो हमेशा साफ़ करती हूँ। नंबर दो, हमें पौधों की पत्तियों को क्यों साफ़ रखना चाहिए, क्योंकि गंदे पत्तों पर क्या होता है, कीड़े मकोड़े जैसे जो हैं वो बैठे रहते हैं, तो इससे क्या होता है कि जो पौधे हैं ना वो मतलब कि डिजीज़ से प्रोटेक्शन नहीं कर पाते हैं। अब मेरे इसी पौधे को देखिए, एक खुजली वाला कीड़ा है, उसने इतना तंग करके रखा हुआ है ना, बहुत सारे पत्ते जो हैं वो उसने खा लिए, लेकिन मैं हमेशा ध्यान रखती हूँ। कुछ प्लांट तो ऐसे हैं कि उसने बिल्कुल ही उनके पत्ते जो वो खा लिए। देखिए मेरे एग्लोनिमा के प्लांट के पत्तों को भी उसने खाया हुआ है। ये तो खैर सीजनल होता है कि इस सीज़न में वो जो खुजली वाले कीड़े हैं वो हमेशा आते ही आते हैं, लेकिन कुछ कीट पतंगे छोटे छोटे आपने देखे होंगे ब्लैक कलर के, जो कि पत्तियों पर बैठे रहते हैं। इससे क्या होता है कि बहुत सारी डिजीज़ेज़ जो है वो पौधों को लग जाती हैं, पत्तियाँ ख़राब हो जाती हैं, तो पौधा जो है वो अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाता है। जितनी पत्तियाँ नीट एंड क्लीन होंगी, पौधा उतनी ही अच्छे से जो है वो ग्रोथ करेगा। नंबर तीन, एक तो जब हम पत्तियों को साफ़ करते हैं तो देखिए नेचुरली जो है क्या होता है कि पौधा सुंदर दिखाई देता है। साफ़ और स्वच्छ पत्ते पौधों को सुंदर तो दिखाते ही हैं और वो हमारे गार्डन की शोभा को भी बढ़ाते हैं। साफ़ पत्तियाँ जो है वो आपके पौधे के आसपास की हवा को जो है वो साफ़ सुथरा रखती है। और दूसरा, जब पत्तियाँ ऐसे सूख जाती हैं ना, उनको भी साथ साथ कट कर देना चाहिए, क्योंकि ये एक्स्ट्रा एनर्जी जो है वो ऑब्जर्व करती है, इससे भी प्लांट जो है वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाता है। सूखी पत्तियों को भी साथ साथ निकाल देना चाहिए ताकि एक तो पौधा सुंदर लगे देखने में और दूसरा पौधे की एनर्जी जो है वो बेमतलब की वेस्ट ना जाए। अगला है कि प्रोवाइड एयर, अच्छे से जो है वो एयर सर्कुलेशन होता है। हवा की गुणवत्ता में तो आसपास की सुधार आता ही आता है। इससे क्या होता है कि जो साफ पत्ते हैं ना वो अपने आसपास के एरिए में बहुत अच्छी जो वो एयर प्रोवाइड करते हैं, जो कि पौधे की सेहत के लिए भी अच्छा है और हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर पत्तियाँ साफ़ सुथरी होंगी तो हमारे आसपास का एनवायरनमेंट भी जो है वो बहुत अच्छा होगा। अभी देखिए मैंने सारी पत्तियाँ जो है वो साफ़ कर दी हैं तो कितने देखने में सुंदर लग रहे हैं। और इनकी क्या होता है कि अगर हम इनको अच्छे से साफ़ सुथरा नहीं करेंगे तो जैसे कि जो वेरीगेटेड पत्तियाँ होती हैं उनमें वेरिएशन ही ख़त्म हो जाता है, ऐसे डल जैसी लगती हैं। इसलिए नियमित रूप से पत्तों की सफाई करना पौधों की देखभाल का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। पौधे जो वो पत्तियों से सांस लेते हैं। पौधों की पत्तियों में स्टोमेटा होता है, जो कि जैसे कि छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, जिससे क्या होता है कि जब श्वसन प्रक्रिया होती है, रेस्पिरेशन की प्रक्रिया होती है, तब क्या होता है कि जो गैसेस होती हैं ना उनका आदान प्रदान होता है। पौधे पत्तों से सांस लेते हैं, ये प्रक्रिया जो वो रेस्पिरेशन की प्रक्रिया कहलाती है, जिसे पौधे ऑक्सीजन को ऑब्जर्व करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ करते हैं। अगर पत्ते साफ नहीं होंगे तो पौधे अच्छे से सांस नहीं ले पाएंगे। जो गैसेस होती हैं जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, उनका आदान प्रदान जो वो अच्छे से नहीं हो पाएगा। इसके अलावा पत्ते जब प्रकाश संश्लेषण के दौरान सूर्य की रोशनी, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करके जो भोजन तैयार करते हैं, इस प्रक्रिया में क्या होता है कि ऑक्सीजन जो वो प्रोड्यूस करते हैं। तो पत्तों का साफ़ होना जो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए पत्ते पौधों के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि वो ना केवल सांस लेते हैं बल्कि इनसे ये प्लांट्स में एनर्जी भी प्रोड्यूस करने में हेल्प करते हैं। इसलिए पौधों की पत्तियों को जो वो हमेशा साफ़ रखना चाहिए ताकि पौधे अच्छे से सांस ले सकें, अच्छे से अपना भोजन बना सकें, पौधों की अच्छी ग्रोथ हो सके, पौधों में अच्छी ग्रीनरी बनी रहेगी।
और आपका पौधा जो वो कभी भी किसी भी बीमारी की चपेट में नहीं आएगा, उसकी ग्रोथ में कोई बाधा नहीं आएगी। वो अपना भोजन अच्छे से बनाएगा, सांस अच्छे से लेगा। बस इसकी पत्तियों को साफ़ रखिए। बस ये जो प्रोसेस है ना, वो पौधे की ग्रोथ के लिए जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि हर गार्डनर को इसके बारे में पता होना चाहिए।
जब भी आप ये वाली प्रोसेस करते हैं पत्तों को क्लीन करने की, तो थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखना है कि जितने भी सकुलेंट वैरायटी के प्लांट हैं उनके पत्तों के ऊपर जो वो पानी ना ठहरे। जैसे कि ये मेरा स्नेक प्लांट है, थोड़ा घना है तो इसके ऊपर भी कई बार पानी रुक जाता है, तो इसको मैं निकाल लेती हूँ। तो थोड़ा सा ये ध्यान रखेंगे तो आपके पौधे कभी भी ख़राब नहीं होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तो खूब सारे पेड़ पौधे लगाइए, हमेशा खुश रहिए, अपने आसपास के वातावरण को साफ रखिए। Happy gardening.